नकसल प्रभावित इलाका, बंजर जमीन और अब हर्याली और खुशियों की खेती ये जारखंड के गुमला जिले का बिशुनपोर इलाका है जहां महिलाएं और शधिये पौधे लेमन गरास की खेती कर अपनी और इलाके दोनों की तस्वीर बदल रही है हम लोग का यहां भूमी, बंजर भूमी में हम लोग इतना अच्छा लेमन गरास की खेती हो रही है इसके लिए हम लोग को बहुत सब महिला लोग हम लोग खुसी है अभी हम लोग सबी महिला मिलके MKSV परियोजना महिला किसान ससकती करन से हम लोग जुड़े हुए है और 32 पीजी है हम लोग को, उसमें से हम लोग सबी महिला लेमन गरास की खेती का सुरुवात की है राज्जिक रामियन आजिव का मिशन के तहट यहां 26 गाओं के 32 उतपादत समू, 28 सेकर जमीन पर लेमन गरास की खेती कर रहे है बिशनपूर में महिलाओं की इस मोहिम और सफलता का जिकर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोडी ने मन की बात कारिकरम में भी किया जिससे इन महिलाओं का उच्छा और बढ़ गया है मन की बात में जो प्रधान मंतरी जी यहां के बिशुनपूर प्रखंड में जो काम चलरी लेमन ग्रास केती क्या उसके बारे में बहुत परसंसा किये इसके लिए हम लोग सब यहां की जितने भी समू की दीदी हैं वो बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जिनोंने हम लोग को देखकर आराज हम इतने आगे आए हैं हम लोग बहुत खूस हैं जिसे हम लोग को कल प्रसाहित मिला हम लोग को बहुत अच्छा लगा बहुत खूस है और हम लोग आगे भी लेमन ग्रास की खेती को करना चाहते हैं पच्रिली जमीन पर कम लागत वाले लेमन ग्रास के 22,000 पौधे एक एकर जमीन पर लगाए जा सकते हैं वहीं एक कुंटल उपज से एक लेटर तेल निकरता है जिसकी कीमत फिलहाल 1500 रुपए लेटर के आसपास है इसके साथ ही चाय आदी में भी इसका इस्तमाल होता है करें कि और जो ही महिला आया महिला समहु इसमें जुड़ना चाहते हैं वह इसमें जुड़ते जाए हम लोग के समथ में कचार प्रसार करेंगे लोगों को बताएंगे कि आप कैसे इस खेती को करके आपने को कैसे आप आत्मा निर्भर बना सकते हैं हमारे के हैं जितने भी महिला मंडल हैं उसमें करीब 743 महिला मंडल हैं जिसमें से हमारे के हैं 174 महिला मंडल जो है 32 उत पादक सा मुझ में जूड करके 26 गाओं में लेमन ग्राज की खेती 28 एकड जमीन में कर रहे हैं तब से इनको प्रसिक्षन दिया गया, प्रसिक्षन के मध्यम जिनके ताथ जो है लेमन गास्टी खेती के उपर समबर्धन करकर के इनके साथ काम किया है। प्रसिक्षन के मध्यम जिनके साथ के इनके साथ किया है।